Praise the Lord. आज हमारे लिए मनन का विषय है संत योहन का सुसमाचार अध्याय पाँच पद संख्याएँ इकतीस से लेकर। यदि मैं अपने विषय में साक्ष्य देता हूं तो मेरा साक्ष्य मान्य नहीं है। कोई दूसरा मेरे विषय में साक्ष्य देता है और मैं जानता हूं कि वह मेरे विषय में जो साक्ष्य देता है वह मान्य है। तुम लोगों ने यूहन्ना से पूछवाया और उसने सत्य के संबंध में साक्ष्य दिया। मुझे किसी मनुष्य के साक्ष्य की जरूरत नहीं। मैं यह इसलिए कह रहा हूं कि तुम लोग मुक्ति पा सको। यूहन्ना एक जलता और चमकता हुआ दीपक था। उसकी ज्योति में थोड़ी देर तक आनंद मनाना तुम लोगों के लिए अच्छा लगा, परंतु मुझे जो साक्ष्य प्राप्त है वह यूहन्ना के साक्ष्य से भी महान है। पिता ने जो कार्य मुझे पूरा करने को सौंपा है, जो कार्य मैं करता हूं, वही मेरे विषय में साक्ष्य देता है कि मुझे पिता ने भेजा है। पिता ने भी जिसने मुझे भेजा मेरे विषय में साक्ष्य देता है। तुम लोगों ने ना तो कभी उसकी वाणी सुनी और ना उसका रूप भी देखा है। उसकी वाणी तुम लोगों के हृदय में घर कर नहीं सकी, क्योंकि तुम उसमें विश्वास नहीं करते जिसे उसने भेजा। आज का वचन जो है आगे भी है, क्योंकि ये बहुत बड़ा लंबा पाठ है, इसलिए मैं उसका थोड़ा ही आपके सामने पढ़ाऊं। प्यारे भाई और बहनों, संत यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय पांच में हम यरूशलेम में एक रोगी को स्वास्थ्य लाभ देते हुए प्रभु को देखते हैं। विशेष रूप से यरूशलेम के भेड़ फाटक के सामने जो अर्धांग रोगी पड़ा हुआ था, उन्हें प्रभु चलने के लिए, चलते फिरने के लिए अनुग्रह देता, आशीष देता है, चंगाई देता है। और उसके बाद फरीसी और शास्त्री लोग प्रभु से सवाल पूछने जरूर आ गए थे कि कि तुम साबत में ये सा कार्य क्यों करते हैं? अन्य तमाम छह दिन हैं, उन दिनों में ये सभी कार्य कर सकते हैं और साबत में ही क्यों ये कार्य करते हैं? तो प्रभु उनका जवाब भी देते हैं और जवाब देते देते कहते हैं कि मैं यह इसलिए कर रहा हूं कि तुम विश्वास करें कि ईश्वर के पुत्र को साबत का भी स्वामी माना जाता है।
प्यारे भाई और बहनों, मेरे वचनों को सुनने वालों को मैं अक्सर ये बात बारंबार कहा हूं कि प्रभु को मृत्युदंड देने का मुख्य दो कारण थे, और उसमें सर्वप्रथम कारण यही था कि वह प्रभु को या ईश्वर को पिता माना, अब्बा पुकार कर बुलाया। अब्बा पुकार कर बुलाने का मतलब होता है डैडी। और इस प्रकार वह ईश्वर जो हमारे दृष्टि के परे है और जिन्हें हम नाम से भी नहीं पुकारा जा सकता है, ऐसे ईश्वर को अपने पिता बुलाने से वह ईश निंदा के योग्य बन गया। और दूसरा कारण ये चमत्कार था जब प्रभु बारंबार साबत के दिन अपने कार्य एवं चमत्कार दिखाया करते थे और अपने आप को साबत का भी स्वामी पुकारने से ना हिचकते थे। साबत का स्वामी का मतलब होता है ईश्वर, क्योंकि उसके परे कुछ नहीं है। साबत जो दिया गया है ईश्वर द्वारा दिया गया है, और साबत का स्वामी का यही तात्पर्य होता है कि वह ईश्वर है। तो जब प्रभु ये कार्य, तमाम कार्यों को साबत के दिन करते हैं और अपने आप को साबत का भी स्वामी पुकारने से ना ही हिचकते हैं, इसका तात्पर्य भी वही होता है कि प्रभु अपने आप की तुलना ईश्वर के साथ करते हैं, वो भी ईश निंदा है। तो मुख्य ये दो कारण है। वही बात आज के सुसमाचार में भी बताया गया है। मेरा साक्ष्य कौन दे रहा है? मेरा साक्ष्य यूहन्ना बपतिस्ता ही नहीं, लेकिन ईश्वर स्वयं देता है। ईश्वर स्वयं मेरा साक्ष्य देने का तात्पर्य है कि मैं ईश्वर के हाथ से आया हूं और मेरी तुलना ईश्वर के साथ होता है। तो प्यारे भाई और बहनों, प्रभु को मरवा डालने के लिए या क्रूस देने के लिए यही मुख्य दो कारण रहे हैं। प्रभु ने जब अपने आप को साबत का स्वामी कहने के लिए ना हिचकते हैं और जब ईश्वर को अपने पिता पुकारने में जरा भी संकोच नहीं करते हैं, वह ईश निंदा के योग्य ठहराए गए। और ईश निंदा की जो जुल्म है उसका सजा जो है मृत्यु है। प्यारे भाई और बहनों, हम चालीस की इस अवधि पर विशेष रूप से प्रभु के पुण्य सप्ताह की ओर आगे बढ़ रहे हैं, तो इसीलिए कलीसिया हमें मनन के लिए प्रभु के मृत्यु का मुख्य कारणों पर मनन करने को हमें पुकारते हैं। आज के वचनों में हमने वही सुना, जहां पर प्रभु अपने साक्ष्य स्वयं ईश्वर देते हुए हमारे सामने पेश किया है। जितने वचन में आप सबों के साथ में साझा किया और उसके बाद में भी जो पाठ आप सुनोगे तो यही बात हमारे सामने आता है। प्रभु की मृत्यु प्रभु ईश्वर को अपने पिता पुकारने के कारण हुआ था। वह उनके पुत्र माने जाने की कारण हुआ था। इसके बावजूद भी हम जानते हैं कि प्रभु अपने उद्बोधन जरा भी चेंज नहीं करते हैं, क्योंकि वह दुनिया में प्रभु का पुत्र बनकर आया था और इस दुनिया से इस पुत्र को मृत्यु द्वारा ही जाना था। प्यारे भाई और बहनों, प्रभु के मृत्यु के ऊपर हम लोग जब मनन करते हैं, हम विशेष रूप से इन बातों को ध्यान रखें कि प्रभु हमें ईश्वर को पिता पुकारने के लिए सिखाते हैं। ईश्वर हमारे प्रेमी पिता है, अब्बा पिता है, हमारे स्वर्गीय डैडी है। आमीन।